तेहिन सात्यों आप सभी का स्वागत करता हूँ आप सभी के अपने चैनल टार्गेट सेलेक्शन में सात्यों SSC GD की परिक्षा की अगर बात करें तो आज की शिप्ट में सात्यों जिस टाइप के कोशन्स आप से पूछ जा रहे हैं ठीक उसी टाइप के सात्यों यहाँ पर आधारित यह क्लास आपकी होगी और यह पूरा एक मौक टेस देखेंगे पहले हिंदी के कोशन फिर सामान निग्यान के कोशन उसके बाद रीजनिंग के और उसके बाद मैत के तो सात्यों आपकी शिप्ट में सात्यों अगर आपका पेपर नहीं हुआ है अभी और आने वा आने सात्यों आजानुबा हो और ये एक्जाम में आपके कोशन ट्रेंड करेगा उसके बाद देखिए कि शब्द की वरतनी अशुद है बताएए देखिए यहाँ पर अगर बात करें सात्यों आगर बात करें ग्रह ऐसा ही लिखा जाता है कृष्ण भी ऐसा लिखा जाता है लेकिन घ्रणा की अगर बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से लिखा जाता है तो कौन सी साथियो वरतनी यहां पर अशुद होगी जो option number A में लिखी हो यह उसके बाद देखिये साथियों कि जिसकी जड़ नहीं हो उसको हम लोग क्या कहेंगे साथियों उसको क्या कहा जाएगा उसको निर्मूल कहा जाएगा यह बात आपको मालूम होना चाहिए इस पृष्ण का सही जवाब आपको मालूम होना चाहिए उसके बाद देखिये दधी का साथियों अगर तदभर रूप की बात करते हैं तो दधी के अगर बात करें इस बार आपको एक सीट में दिलवा कर रहूंगा जितनी भी साथियों अभी तक मैंने क्लासेश कर दी हैं वो सभी क्लासेश आते हो आपके एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टन्ट होगी और वो सारी क्लासेश अगर आप देख लेते हैं आप लोग ध्यान रख सकते हैं तो बाहुल्ला आप लोग ध्यान रखेंगे यानि कि आती उपसर का मतलब क्या होता है तो बाहुल्ला होता है उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रशन आपके इसके रेन पर है कि कमलेश के अगर बात करें ये विश्णू का परेवाची है और कमला कांत भी विश्णू का परेवाची है और अगर बात करें कमला पती भी विश्णू का परेवाची है लेकिन कमला संसातियों विश्णू का परेवाची नहीं है तो यहीं आपका जवाब हो जाता है उसके बा करें, तो हिंदी पुलिंग और इससे लिए इसका नहीं होता, कोयल है तो कोयल है सاتhिओं, ऐसा नहीं करेंगे कि कोयली है या कोयला है चलेए उसके बाद देखिए नेक्स नॉमबर का कोशन आपके इसकरेयन पर है किन मुनिकेत मेंसे कौन सा वाकQué सही है या आपसे पूछा जा रहा है तो शिरिराम चौधा वर्ष के बाद 1 से वापस लोटे ये सही वाक कोहा या शिरिणाम 14 वर्ष के बाद 1 वाद से वापस लोटे या शिरिणाम 14 वर्ष के बाद 1 से वापस लोटे या शिरिणाम 14 वर्ष के बाद 1 से लोटे क्या आपका राइट आंसर होना चाहिए यनिके जो शुद्ध वाक के लग रहा है बिलकुल सही वाक का आपका लग रहा है वो आप्शन नमर डी वाला लग रहा है तो जिनका भी आंसर यहांपर डी है तो बिलकुल करेक्ट है उसके बाद देखिए जिसके पेट में माने रसी बांदी हो उसको क्या कहा जाता है तो उ बहुत सारी की अगर यहां पर बात करें प्रत पैतर की शब्द की अगर बात करें इसमें प्रते क्या होगा सात्यों आप लोग घ्यान रखेंगे अक नहीं होगा इसमें प्रते एक होगा तो आंसर की अगर बात करें आंसर आपका जाएगा उप्शन नमर सी के साथ उसके वाला साथियो राइट आंसर ना लगा देना वरना वो आपका गलत हो जाएगा उसके बाद देखिए आम के आम गुट्लियों के दाम ये एक लोकोती है और इस लोकोती का मतलब साथियों क्या होता है दोहरा लाब एक दम फाइदा जो वैक्टी अपना हित अनहित ना समझे है या उपरुक्त में से कोई नहीं तो कहा जा सकता है साथियो डवल प्रॉफिट यानिके दोहरा लाब ही इसका मतलब होगा आम क्याम गुट्लियों के दाम का उसके बात देखिए शुद वरतनी वाला शब्रॉब बताएं इसमेंसे कौन साथ शब्रॉब बिल्कुल सही लिक़्ाूँ है तो मेरे हिसाप से साथ यूव ऑप्शन नमर डी वाला जो इर्शा शब्रॉब लिखाूआ ये बिल्कुल सही है तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। मत draft में पूछा जाना इस मोहाबरे के लिए मतलब क्या होगा शाथ यो इसका मतलब क्या होगा? आपसे exam में पूछा जाएंगे इसलिए बता दीजे घर, फूक, तमाशा देखना नहीं, घiggी बंदना नहीं, सिट्टी-बिंती गुम हो जाना बिल्कुल सही बिल्कुल डर जान खोश उड़ जाना या सिट्टी बिट्टी गुल हो जाना एक ही बात है तो आंसर जिनका सी था तो बिलकुल करिक था जान के लाले पढ़ना ये एक मुहावरा है और इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है स्वैम को संकट में डालना ये होगा मतलब गंबीर संकट में होना या संकट टलना संकट टलना तो नहीं हो सकता मुसीबत में गुजारा करना ये होगा तो कह सकते हैं साथ हो इसका जो सब सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके एक घंटे का निशान होगा उसको क्लिक करके एक बार आल पर सब्सक्राइब कर लिए ताकि जैसे ससी जीडी का फुल मॉक टेस सात्यों इस चैनल पर आए तो तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आजए उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप वो वीडियो सात्यों देख सको तो कुल्मिला के सात्यों जो भी आपका एनलेसिस हो रहा है मैथ और रीजनिंग का भी मैं एनल स्टाप को मिल जाए चले करतव कि अगर बात करें इसमें सात्यों परते जो है ना वो तब है इसलिए सही जवाब आपका एके साथ जाएगा पीछे पीछे चलने वाले इसका मतलब क्या होता है तो उसको सात्यों क्या कहा जाता है उसको अनुगामी कहते है जो पीछे पीछ तो आंसर यहाँ पर जिनका भी option number B तो बिल्कुल correct है उसके बाद देखिए कि शब्द में आवा परते हैं नहीं है देखिए दिखावा कि अगर बात करें इसमें भी साथियों आवा परते हैं और भुलावा में भी साथियों आवा परते हैं लेकिन लावा में आवा परते हैं क्या होगा बाजी होगा आंसर आपका जाएगा एके साथ अब उसके बाद देखिए साथियों हिंदी के आपने देख लिए कितने कोशन साथियों देखे बीस कोशन आपने हिंदी के देखे अब सामान निग्यान के साथियों यहां पर बीस कोशन देख लिए उसके बाद या आप से पूछा जाए रहे, तो आप से अगर पूछा जाए महा परे निर्मान कहां पर पराप्त हूआ तो कुशिनागर में साथ they onig mi DES. का जन्म हुआ था या आप लो ग्यान रखेंगे और अगर बात करें इनको ग्यान की प्राप्ति कहां पर हुई तो बिहार में गोध बोध गया है तो बिहार के बोध गया में ही साथी उनको ग्यान की प्राप्ति हुई और अगर बात करें यह महापरी निर्मान क्या है तो मृ अगर आप से पूछेंगे अगले नंबर का प्रिशने के भारत में सबसे पहली जनगरना कब शुरू की गई थी बताने की कोशिश कीजिए देखें यहाँ पर कहा गया है कि सबसे पहली बार जनगरना जो है वो कब शुरू की गई थी तो वो तो 7872 में शुरू की गई थी तो लॉड मेयो के कारेकाल में शुरू की गई थी अच्छे यहाँ पर अगर लिखा होता सबसे पहली के जगा नियमित लिखा होता यहाँ निय जाते हैं एक्जाम में आपसे पूछा जाता है कि 2011 की जो जंगलना थी भारत की कौन से नंबर की जंगलना थी तो ये पंधरवे नंबर की जंगलना थी लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि ये स्वत्मत्र भारत की कौन से नंबर की जंगलना थी तो ये स्वत्मत्र भारत की सात्यों सात्में नंबर की जन करना थी तो चार पॉइंट जो मैंने आपको बता हैं सात्यों उनको आपको धियान रखना है उसके बाद देखें अगले नंबर का प्रिश्ण है कि 1904 में किसने क्रांती कारियों के गोपनिय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किय था तो यहां पर अगर बात करें पूछा जाता सात्यों आभिनव भारत की स्थापना किसने की तब भी आप क्या बताते वीडी सावर कर ही बताते और कहा गया है कि अभिनव भारत का आयोजन किसने किया सात्यों तब भी आपको विनायक दामोदर सावर कर यानिके वीडी सा बताईए चलिए Chief चैन्दर बोस साथियों सही जवाब हो जाता है आगय करें है吗त्मा गांधी जी को महात्मा सबसे पहले किस ने कहा तो रविन्दा तैगोर ने कहा और पूछा जाता साथियों जो पूछा गया इस宪िल में कि महात्मा गांधी को पहली बार राश्ट पिता किस ने कहा तो सुभाष चंद्रबोस ने कहा ये बात आपको साथियों मालूम होना चाहिए अब उसके बाद देखिए कि अंतर राश्टिय शांती और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंदित परवधान भारती सविधान के निमिकित में से किसके एक भाग के रूप में उलिखित हैं तो किसके भाग में साथियों रूप के रूप में उलिखित हैं राज के निती निदेशक सिध्धान के रूप में उलिखित हैं तो आंसर आपका अगर है साथियों आप्शन नमबर B के साथ तो बिलकुल करिक्ट है 73 में सविधान संशोधन 1992 के द्वारा भारती सविधान में किसके शीरशक से एक परिछेद 9 जोड़ा गया जो अनुच्छे 243 से 243 O के प्रवधानों को कवर करता है तो किसकी बाद चल लए ये सातियों आप लोग ध्यान रखेंगे पंचायत की बाद चलें यानि कि यहां पर खाली जगा में सातियों पंचायत शब्द आएगा तो ये वाक्या आपका पूरा होगा उसके बाद देखिए इन में से कौन से राज़ पाल घट दर्रे से आपस मे जड़े हुए हैं तो केरल और तमिलानू आप लोग ध्यान रखेंगे या पाल घट दर्रे से जड़े हुए आंसर आपका जाएगा बी के साथ उसके बाद देखिए कराकोरम परवश रंखला में सबसे उची चोटी कौन सी है तो कराकोरम परवश रंखला में सबसे उची 111 मीटर इसकी उचाई है ठीक है ना चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का कोशन है कि सागाउन के जंगल भारत के निम्लिकित में से किस राज़ में सागाउन के जंगल साथियों किस राज़ में है कुल मिला के ये आपको बताने तो कहां पर हैं ये तो मद्ध राज़्टी उधभन की हेमिस नेशनल पार्क की जब हम बात करते हैं साथियों तो ये भारत का सबसे बड़ा राश़्टी उधभन है ये आप लोग ध्यान रके हैं और पूछा जाए ये कहां पर है तो ये लद्धाख में है कहां पर है साथियों लद्धाख में है और अर्थवस्था का मेरू धंड कहा जाता है तो जिनका भी आंसर यहां पर डी तो बिल्कुल करेक्ट है उसके बाद देखिए कि इन में से किस प्रिकार की अर्थवस्था में संसाधनों पर निजी अधिकार होते हैं और आर्थिक गतिविदियों का मुख उद्देश लाब अर्जित करना होता है तो किसकी बाद चल लएए साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे पूजी वादे की यहां पर बाद चल लएए इन में से किस प्रिकार की अर्थवस्था में तो जो पूजी वादी अर्थवस्था होती ना इसमें संसादनों पर निजी अधिकार होता है और आर्थी गतिविदियों का मुख उद्देश जो होता है वो लाब कमाना होता है या आप लोग ध्यान रखेंगे चलिए अब उसके बाद देखें साथियों अभी जो मैत और रीजडिंग के जो कॉंसेप्ट मैप को बताने वाला हूँ वो बहुत शानदार साथियों आपके लिए कॉंसेप्ट मैं आज के इस क्लास में लेकर आए हूँ 33 नमबर का साथियों कोशन्स देखिए परती धुमनी सुनने के लिए सुरोत तथा परावरतन सतह के बीच कितनी नूंतम दूरी होनी चाहिए तो कितनी होनी चाहिए साथियों 17 मीटर की होनी चाहिए राइट आंसर आपका जो जाएगा वो आप्शन नमबर B के साथ जाएगा ट्रांसफार्मर की खोच साथियों किसने की थी अब आप से यहाँ पर पूछा जा रहा है तो माइकल फेराइडे का नाम आपने बहुत सुन रखा होगा साथियों बहुत बारी किताबों में इनका जिक्र किया गया है तो माइकल फेराइडे के दौरा ही साथियों ट्रांसफार्मर की खोच की गई थी अगला पुर्षन देखे किस गैस का गंद सड़े हुए अंडे के जैसे होती है बताईए कहां से खुश्बू आती है साथियो सड़े हुए अंडे की तो हाइडरोजन सिल्फाइट से आती है या आप लोग ध्यान रखेंगे आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नमर डी के साथ जाएगा चली हुए उसके बाद देखें निम्लिकित मेंसे कौन सा हैबर प्रोसेस का उप्योग करके उतपादित किया जाता है तो हैबर प्रोसेस का उप्योग करके तो साथियों आमोनिया का उत्पादिन किया जाता है और आमोनिया को उत्पादित किया जाता है तो राइट आंसर आपका जो जाएगा साथियों वो आप्शन नमबर A के साथ जाएगा या आप लोग ध्यान रखेंगे निम्निकित मेंसे कौन सी प्रिकरिया एक जीव में उर्जा उत्पन्न करती है बताईए तो कौन सी प्रिकरिया एक जीव में उर्जा उत्पन्न करती है तो जो शुयसन की प्रिकरिया है ना साथियों यही जीव में ऊर्जा उतपन करती है आंसर आपका जाएना चाहिए option number c के साथ फेफ्णे की बहारी आवरन परत को क्या कहा जाता है? साथ्यों बताईए तो क्या कहा जाता है? फुफुस आवरन कहा जाता है answer आपका जो जाएगा वो option number a के साथ जाएगा कैथ लेब तो आंसर आपका आगर है उप्शन नमबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है उसके बाद देखे साथियों के एक पीर्ड की अमर का पता कैसे लगा सकते हैं तो उसके वजन से नहीं उसके उचाई से नहीं वरतमान में अपनी वार्षिक च्छलों से साथियों बिल्कुल या आप लोग ध्यान रखेंगे जो च्छले होते ना इनको गिनकर साथियों उनकी आयों का निर्धान किया जा सकता है पता लगाया जा सकता है तो answer यहाँ पर जिनका भी option number C है तो बिल्कुल correct भाई बहुत बढ़िया very good class तो अब आप लोग देखिए सात्यों यहाँ पर reasoning के पहले question पहले सात्यों reasoning के question होंगे उसके बाद math के question देखेंगे तो reasoning का सात्यों पहला question आपकी screen पर है कि उस win आरेक का chain कीजिए जो निम्लिकित वर्गों के बीचे के समंद को सही ढंग से निरुपित करता है तो यहाँ पर सात्यों माता हैं पिता हैं और पुरुष हैं देखिए माल लेते हैं यह क्या हैं यह पुरुष हैं और जितने भी साथियों पिता होंगे ना जितने भी पिता होंगे वो पुरुष के अंतरगत ही तो आएंगे और ये मान लेते हैं साथियों ये क्या हो जाएंगी ये माता हो जाएंगी तो इस टाइप का साथियों आपको कौन से आप्शन में देखने को मिल रहा है साथियों और बताइए साथियो क्या इस कोशन का सही जवाब आपका हो सकता है देखिए एक यहाँ पर लेटर आएगा और बात करें यहाँ पर एक नहीं बरकि यहाँ पर दो लेटर आएंगे ठीक है यहाँ पर साथियो दो लेटर आएंगे और यहां पर कितने letter आएंगे यहां पर भी एक तरीके से सातियों 2 letter आएंगे और यहां पर एक, यहां पर एक और यहां पर एक, अब देखेए सबसे पहला आपको काम ये करना है कि इन letters को count कर लिए कितने आखिरे letters है, 1, 2 खाली जंगाओं को भी गिंदे करेंगे एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननिस बीस यानि कि सात्यों बीस लेट रहें या तो अगर बात करें कितने का या तो चार का पेर बनेगा या सात्यों पाच का पेर बनेगा तो पहले चार का पेर बना लेते हैं अगर ठीक है आंसर मिल जाता है तो ठीक है वरना पाच पाच का पेर बनाते हैं पहले चार का बना लिजे एक दो तीन चार चार का एक अलग बन गया एक दो तीन चार ये चार का बन गया और एक दो तीन चार ये चार का बन गया और एक दो तीन चार अब देखिए साथियो अंत में क्या रहा है आर क्यू आ रहा है अंत में यहां पर भी आर क्यू है तो यहां पर अगर बात करें आर तो है लेकिन क्यू नहीं है तो साथियो यहां पर क Q दोनों नहीं है अंत में तो RQ बना लेंगे देखिए पूरा हमें मिल गया PSRQ तो P तो है S बन जाएगा ये भी साथ हो सेम बन गया PSRQ ये भी सेम बन गया PSRQ इसको भी बना लिजे PSRQ ये पूरा PSRQ बन गया इसको भी PSRQ बना लिजे और इसको भी PSRQ बना लिजे तो S यहा SR लिखा उसके बाद SR लिखा आपने उसके बाद सातियो P लिखा Q लिखा P लिखा Q लिखा और S लिखा अब देख लिजे ये कौन से option में सातियो जिस option में यह है न वही option आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है SR Q A कहां पर है SR ये हो गया Q S ये हो गया और R P Q S तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा option नमबर B उसके बाद देखिए अगले नमबर का सातियो कोशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा दिएगे विकल्पों में से वो संखे आपको सातियों चुनना है यहाँ पर जो निम्भी की शुरणी में प्रिष्णवाचक चिन्न के इस्थान पर आए कुल मिलागी सातियों के सीरीज वाला कोशन है प्रिष्णवाचक चिन्न के जगापको बताने कौन सा नमबर आएगा देखियो और बताएगे सही जवाब क्या होगा देखिए सिंपल सी बात है पहले 16 में कितना माइनस यहां पर हुआ है तो माइनस 7 माइनस हुआ है 16 में 7 माइनस करें तो 9 आ जाएगा अब ये तो सातियों, एकदम मतलब यहां पर माइनस किया गया ये भी एकदम साथियों बढ़ गया मतलब गुड़ा हो गई और इसकी अगर बात करें 76 से अगर बात करें यहाँ पर साथियों 9 माइनस किया है देखिए यहाँ पर पहले में 7 माइनस किया एक छोड़ा दूसरे में 8 माइनस किया उसके बाद छोड़ा 9 माइनस किया मतलब 7 माइनस किया 8 माइनस किया 9 माइनस किया तो इसको छोड़ेंगे यहाँ पर साथियो 10 माइनस करना होगा और जब यहाँ पर साथियो 10 माइनस करेंगे तो 335 में से 10 माइनस करने पर 325 आपका अंसर आ जाए 325 option में है कहीं पर तो बिल्कुल 7 option में है लेकिन अभी हमें दूविदा है कि ये जो हम एक एक को छोड़ कर रहे हैं कि ये सही होगा अब अगर बात करें देखें ये 9 से अपको इतना तो आपको पता चल गया इसका इसका ठीकर ना एक चौक सातियों कितना होता है ये 6 होता है देख लेजे ठेक है 19 चौक आपका मतलब इसकी गुना चार से हो ऐगी ठीक है और इसकी गुना सातियों किससे हो जाएगी 67 क्यार बात करते हैं तो पाँच से आप गुना कर आओँगे 37 35 आ जाएगा 35 का 5 आ जाएगा 3 चला जाएगा 36 पंजे 30 और 33 तो ये ऐसे होगा सातियो मतलब इसकी गुणा 3 से फिर अगले नमबर 4 से फिर इसकी नमबर 5 से और नीचे जो खेल चल रहा है वो 7 माइनस किया फिर 8 माइनस किया फिर 9 माइनस किया और 2 ही निशकर्ष आपके सामने है सबसे पहले आपको सातियो कत्रों को पढ़ना है और फिर उसके बाद उसके एक और निशकर्ष देखिए और मुझे बताएए कि कौन सा निशकर्ष सही है और कौन सा निशकर्ष गलत है पहले कथन में लिखा हुआ है कि कुछ तारे ग्रह हैं तो ये मान लीजे सात्यों क्या हो जाएंगे ये तारे हो जाएंगे और मान लेते हैं सात्यों क्या इतने तारे ग्रह हैं तो ये सात्यों तारे हो गए और ये क्या हो गए ये आपके सात्यों ग्रह हो गए उसके बाद कह कुछ ग्रहे धूम के तू है तो मालने तो इतने ग्रहे सातियों क्या हो जाएंगे इतने ग्रहे आपके सातियों क्या हो जाएंगे धूम के तू हो जाएंगे अब निशकर्ष पढ़ियो निशकर्ष को देखकर वताइए कौँ सा निशकर्ष साइए कुछ धूम के तू ग्रह करें कथन एक सही है और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है ऐसा कहां पर लिखा हुआ है सातु ऐसा तो आपका option number D में आपको नजर आ रहा होगा तो exam में सातु इस type के question आपसे पूछा जाएगा तो आपको छोड़ के नहीं आना है बलके उस question का सही जवाब देखा राना है चलिए अब उसके बाद देखिए सात्यों यहां पर अगर बात करें लिखा हुआ है कि जिनके फलकों पर एक से छे तक यह तो लिखा ही होता है सात्यों एक से छे तक फलक होंगे उस संख्या का पता लगा यह जो संख्या छे वाले फलक के विपरीत है चलिए तो इसको भी देख लेते हैं सात्यों क्या इसमें है क्या नहीं है छे के विपरीत आपको बताना है मान लिजे अगर ये दो है दो का विपरीत क्या होगा दो का विपरीत इधर वाला होगा तीन के उधर वाला होगा ठेके ना तो ऐसी सातियो छे का वेपरीट आपसे पूछा जा रहा है अब मुझे एक बात बताए कि यहाँ पर कोई ऐसा नंबर है जो सेम सेम हो बिलकुल तीन यहाँ पर भी है और तीन यहाँ पर भी है उसके बाद दूसरा काम यह तीन है ना तीन के बाद क्या आया है तो दो आया है दो लिख लेंगे और दो के बाद क्या आया है सातियो पाच आया है तो पाच लिख लेंगे तो तीन का विपरीद पूछा गया है साथियो जाहर सी बाते हैं यहाँ पर छे नंबर ही आएगा मजबूरन क्योंकि छे ही साथियो नंबर होते हैं टोटल तो कुल मिला के अगर बात करें साथियो यहाँ पर अगर बात करें कुल मिला के मतलब कुल मिलाके 6 वाला आपसे पूछा गया था 6 का वेपरीट क्या होगा तो 6 का वेपरीट जो होगा ना सातियो वे एक तरीके से 3 ही होगा ठीके ना 3 ही होगा तो 3 ही आपका राइट आंसर जाएगा और जिनका भी आंसर यहाँ पर option number A है तो बिल्कुल correct भई बहुत बढ़िया very good class चलिए अब उसके बाद देखिए साथियो यहाँ पर मैं आपको दिखला देता हूँ थोड़ा सा जूम करके यहाँ पर चलिए अब यहाँ पर देखिए साथियो और बताए यह सही जवाब क्या है यहाँ पर आपको जो यह आकरती आपको यह नजर आ रही ना आपको बताना है यह आकरती आपको कहां पर दिख रही है option number A में, B में, C में या आपको कहां पर दिख रही है साथियों D में ये आपको देखना है और बताने है साथियों आपका सही जवाब यहां पर क्या हो सकता है चलिए देखें यहां पर अगर बात करें एक यहां पर एक आयत टाइप का है तो क्या आपको यहां पर आयत दिख रहा है यह तो उपर को आयत है और यह नीचे को है यहां पर तो बिल्कुल उल्टा है तो यह नहीं हो सकता यहां पर आयत तो है साथियों लेकिन उसके उपर यह चौकोर टाइप का है उसके ओपर ये नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता यहां पर अगर बात करें यहां पर साथियों आपको आयत भी नजर आ रही है यहां पर आपको यह भी ऐसा उपर को नजर आ रहा है जैसे यहां पर है लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा गैप है यहाँ पर कोई गैप नहीं है साथियो लेकिन आप जो यहाँ पर देखेंगे चौकोर है बिल्कुल साथियो एक उपर तेड़े में चौकोर यहाँ पर भी है और यहाँ पर थोड़ा सा गैप भी है और सात्यों यह जीरो टाइप का भी बना हुआ है जैसे यहाँ पर बना हुआ है तो कुल मिला की आंसर आपका जो जाएगा वो आप्शन नमबर A के साथ जाएगा और जिनका भी आंसर यहां पर आप्शन नमबर A है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया फेरिकूर क्लास, अब उसके बाद देखिए, अगले नमबर का सात्यो कोशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखिए, और बताईए, सही जवाब आपका यहां पर क्या हो तो उसी परकार आपको बतानें, B-E-A-U-T-I-F-I को सात्यों क्या लिखा जाएगा, यहां पर एक चीज मुझे नोटिस करी है, मैंने क्या, कि N यहां पर भी है और N यहां पर भी है, और N का जो कोड आया है, सात्यों, वो 13 आया है, क्या आया है, 13 आया है, यहां पर कही N है नहीं है तो ऐसा भी नहीं है साथियों के कोड है माली जिए इनका कोड 13 है तो इनका कोड यहां पर होता तो 13 लिखते हैं ऐसा भी नहीं है और G का यहां पर लिखा हुए एक तरीके से लेटर पोजिशन साथ होती है तो समझ में आगए साथियो अब क्या है देखिए B की जगा पर क्या लिखेंगे B का विपरीत क्या होता है Y होता है और Y होता है साथियो 25 नमर पर तो 25 कहां पर लिखते है आपको एक तो यह दिख रहा है यह दिख रहा है यह दिख रहा है उसके बाद अगर बात करें Y का विपरीत क्या होता है Y का विपरीत साथियो B होता है तो 2 होना चाहिए अब 2 यहां पर है यहाँ पर है, यह तो साथियो यह आंसर होगा, यह आपका यह आंसर होगा, ठीक है, चलिए। उसके बाद अगर बात करें, ए का वप्रीथ क्या होता है? ठीक है, आपका L, O, V, E आपने पड़ा होगा ना, तो V हो जाएगा, V किस पर आता है? साथियो 22 पर आता है तो 22 यहां पर आ जाएगा 22 साथियों सिर्फ यहां पर है न यहां पर है और यह तो आंसर ही नहीं चूह सकता तो कुल मिला कि आपका आंसर जो जाएगा वो option number A के साथ जाएगा सारा आपको चेक नहीं करना है क्यों सारा चेक करके टाइम वेस्ट करोगे सारा चेक करोगे तब भी आंसर यही होगा और छोटा सा चेक किया है तब भी आंसर यही होगा एक्जाम में आपको साथियो बिल्कुल ऐसे गलती नहीं करना है क्योंकि टाइम बहुत का मोता है साथियों आपके एक्जाम में चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का कोशन आपके स्क्रीन पर आच चुका है देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है देखिए छे मित रहें A, B, C, D, E, F एक सीधी 36 पंक्ती में उत्तर की और मुग करके बैटें चलिए तो साथियों एक पंक्ती यहाँ पर है यहाँ पर कुल मिला के छे लोग बैठें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे छे लोग यहाँ पर बैठे हैं कहा गया है कि उत्तर क्यों तरफ मुग है इनका सब का मुँ उपर की तरफ है बैठे है, F और C के बीच में कौन बैठा है, साथियों B बैठा है, ठीक है तो F और C के बीच में हम बैठा लेते हैं, साथियों B आपका बैठ जाएगा उसके बाद लिखा हुआ है कि E, ये C के दाइण और तीसरे इस्तान पर है तो C कहांँ पर है, C यहां पर है और C का दाया किदर होगा, साथियों इधर कोगा तो तीसरे इस्तान पर, मतलब 1, 2, 3, तो यहां पर साथियों A आ जाएगा ठीक है उसके बाद किया लिखा हुआ है डी जो है ना डी ये ए के बाईं और ठीक बगल में बैटा है ए किदर ए ये है ए का बाईं किदर होगा ये होगा तो डी सातियों यहां पर बैटा है उसके बाद कहा गया है कि B के दाइं और दूसरे इस्थान पर कौन बैट है B के दाइं यह होगा यह होगा तो बताना है आपको कि यहां पर कौन बैट है देखिए अगर बात करें यहां पर A की सिर्फ कमी है A से F तक है न तो A से F तक सब है सिर्फ A की कमी है तो A सातियों यहाँ पर होना चाहिए कुल मिला कि आपका भी आंसर जाएगा जहां पर आप्शन नमबर A लिखा होगा यहने कि A लिखा होगा जो कि आप्शन नमबर B में लिखा हुआ है उसके बाद देखिए अगले नमबर का सातियों कोशन आपकी स्क्रीन पर है कि जटिल का सरल से वही संबन्द है जो संकुचन का है देखिए जटिल के अगर बात करें न तो जटिल का विलोम होता है सातियों सरल जटिल का विलोम होता है सरल और जब हम बात करते हैं साथियो संकुचन का विलोम क्या होता है तो संकुचन के विलोम क्या बात करें संकुचन का विलोम साथियो पर सार होता है तो आंसर यहां पर अगर है आपको आप्शन नमबर बी तो बिल्कुल character भाई, बहुत बढ़िया very good class इस question को देखें साथियो और इस question का सही जवाब आपका क्या हो सकता है बताने की कोशिश कीजिए, देखें letter position की अगर बात करें, तो K का अगर बात करें, साथियो L आया है, I का, यहाँ पर Z आया है यहाँ पर साथियो बारहा पराता है ओ आपका पंदरहा पराता है, G साथ पर और R ठारहा पर, A एक पर और M साथियो तेरहा पराता है अगर उसके बात साथियो यहाँ पर अगर बात करें तो L आपका फिर बारहा पराता है Z 26 पर आता है अब मैं इसकी करा रहा हूँ Q सातियो 17 पर आता है और F 6 पर आता है और N 14 पर आता है के 11 पर H 8 पर और J आपका 10 पर आता है यहाँ पर अगर बात करें सातियो कैसे क्या हो रहा है देखिए यहाँ पर है ना यह आपका 11 है और ग्यारा से यह 10 हो गया, यहां पर 9 है और यहां से 8 हो गया है यहां पर 12 है साथियों और यह ग्यारा हो गया है और यहां पर क्या है, यहां पर 15 है तो यहां पर 14 हो रहा है, तो इस टाइप से साथियों हो रहा है, मतलब इसमें आपको एक घटाना इसमें घटाना इसमें घटाना है तो मैं कह सकता हूँ कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हैं सात्यों कितने हैं आठ हैं तो 8 डैश हम लोग खीच लेते हैं आपर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब A में से अगर एक घटाएंगे ना सात्यों तो कितना आएगा तो Z आएगा तो यहां पर Z आएगा अब आप्शन में से देखिए कहां पर Z है सात्यों तो आप्शन नमर D में Z है तो यहीं आपका राइट आंसर है एक्जाम में अब आपको आगे और चिक नहीं करना यहीं आंसर होगा लेकिन मैं आपको पूरा करके दिखला देता हूँ I होता है साथियो 9 पर A8 हो जाएगा आपका H आजाएगा यहाँ पर R होता है 18 पर 17 पर आजाएगा साथियो Q आजाएगा और यहाँ पर साथियो C है तो यहाँ पर साथियो B आजाएगा और फिर अगर बात करें सात्यूं यहाँ पर Q आ जाएगा फिर ये Z आ जाएगा फिर ये सात्य ए आ जाएगा तो कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो आप्शन नमबर D के साथ जाएगा वही बहुत बढ़ीया Very good class सब उसके बाद देखिए साथियों अगले नमबर का प्रिशन आपकी स्क्रीन पर है देखिया और बताईए सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है बताईए चली यहाँ पर अगर बात करें एक वस्तू के अंकित मूल पर दस पर्तिशत की और पांच पर्तिशत की करमिक छूट देने के बाद वो वस्तू चौती सो बीस रुपए में बेची जाती है वस्तू का अंकित मूल आपसे पूछा जा रहा है अच्छा यह जो छूट दी गई गई यह अंकित मूल पर ही छूट दी गई है मान लेते हैं साथियों अंकित मूल हम यहाँ पर अंकित मूल पूरा पूरा लिखें या एक्स लिख दें हाँ पर एक्स लिख देते हैं जादा आसान रहेगा बार बार अंकित मूल बहुत लंबा चोड़ना ही लिखना पड़ेगा तो अंकित मुल्ले पर 10 परतिशत की छोड दी गई यानि हो नी नवए रूपए में वो दी आ गया, नवए परतिशत में वो दी आ गया तो नवए बटे 100 आ जाएगा उसके बाद कहा गया ک近ी तु परतिशत की छोड दी गई और अंकित मुल आपका X है तो इसको पूरे को कल्कुलेट करो और X का मान निकाल तो वही आपका अंसर हो जाएगा अब इसको छोटा कर लीजिए 0 से 0 कर जाएगा 5 दूना आपका 10 हो जाएगा और 5 एकम 5 पांच निमा आपका 45 हो जाएगा अब अगर बात करें सात्यों X बराबर की आजाएगा ये 3420 है 3420 ऐसा ही हो जाएगा अगर बात करतें सात्यों ये 10 है और ये 2720 है तो यहाँ पर कुल मिलाके 200 आपका आजाएगा और नीचे सात्यूं क्या आजाएगा नीचे आपका 19 आजाएगा और कितना आजाएगा सात्यूं 9 आजाएगा इतनी इसी बात है सात्यूं चलिए अब अगर बात करें ना सात्यू देखिए तीन से कट कर ले ना तीन एकम तीन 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 नो हो जाएगा और तीन एकम तीन तीन एकम तीन इसको कट कर रहे हैं तीन एकम तीन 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 चौक आपका बारा और यह 0 हो जाएगा फिर से एक बार कोशिश कीजिए तीन से कट करने की तो तीन त्याप का क्या हो जाएगा साथियो नो हो जाएगा दो बचेगा तीन साथियो यानि के बीस की गुणा 200 से करना है तो दो दुना चार यानि के 4000 आपके इस प्रुष्टimal का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है तो जिनका भी आंसर यहां पूर आप्शन नमबर C है तो बिल्कुल कैरेक्टर भाई बहुत बढ़िया वेरी गूट क्लास अब उसके बाद देखिए साथियो अगले नमबर का कोशन आपके स्क्रीन पर है देखिए और बताईए सही हो सकता है चलिए बढ़िया कोशन है साथियों देखिए और बताईए सही जवाब आपका क्या होगा कहा जारे कि एक वस्तू को 170 रुपए में बेचा जाता है बेचने पर एक वैक्ति को 15 परतिशत की हानी होती है कभी भी साथियों ऐसा कहे कि हमने किसी वस्तू को 200 में अब सातियों यह हुआ कि उसको 90 परतिशत में आपने बेचा और कितने रुपए में बेचा 200 रुपए में बेचा कहा जाए 200 रुपए में बेचने पर 10 परतिशत की हानु हुई यानि कि 90 परतिशत बराबर क्या हो जाएगा 200 हो जाएगा तो अब हमें 100 परतिशत की वैलू अब अगर बात करते हैं, सय Bonnie कोशन की, तो 15 परतिष्छत की हानी होती है, निकर उस वस्तू को, 85 परतिष्छत में बेचा जाता है, और परतिष्छत में दिया गया है, उसको 170 में बेचा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात करें, उसका क्रैमूल एक तरीके से क्या तो 100 प्रतिश्यत के निकालने के लिए 170 इंटू 100 बटे में सात्यों 85 आ जाएगा ठीक है ना 85 आ जाएगा 17 एकम 17 हो जाएगा 17 पंजे 85 हो जाएगा 5 एकम 5 पाच दून आपका 10 हो जाएगा 2 की 100 से गुणा करेंगे सात्यों क्या जाएगा 200 आ जाएगा यानि के कहा जा सकता है कि उस वस्तू का कॉस्ट प्राइस क्या होगा 200 होगा यानि के क्रेंगे सात्यों क्या होगा 200 होगा अब उसके बाद की लाइन पढ़िए कि यदि वह 206 रुपए पॉइंट 4-0 में बेची जाती है तो उसे कितने रुपए का प्रॉफिट होता है देखिए 200 में खरीदी कई और 6 और कितने में सात्यों एक्स्ट्रा में 6 इतने रुपए का तो लाब हुआ 6 रुपए 40 पैसे का लाब हो एक तरीके से कह सकते हैं लेकिन इसको पृतिश्यत में आपको बदलना है यह आपसे कहा जा रहा है तो इसको पृतिश्यत में बदलेंगे साथियों गुणा सौ लगाएंगे और गुणा सौ लगाएंगे भाग देंगे क्रामूले से नीचे जो आपका 200 है दो नमबर के बात पॉइंट लगा है इस जीरो को हटाएंगे और यहाँ पर पॉइंट लगाएंगे अगर बात करते हैं साथियों तीन पॉइंट दो पृतिश्यत का प्रॉफिट होगा और ऐसा कहा पर लिखा हुआ है साथियों ऑप्शन नमबर डी में लिखा हुआ है तो यही आपका बिलकुल सही जवाब हो एक घं यह हो गया मानलीजे कहा गया है साथियों क्या कहा गया है कि इनкі भूजाओं के बारे में साथियों बताया क्या है कि अगर मानलीजे इसकी छे भूजा है इसकी आट भूजा है दस भुजा है तो ये तीन ठोस धादवी घनों को अगर इन तीनों को मिला के पिगलाया जाता है ये कहा गया है कि अगर पिलाया जाता है तो उसके बाद एक नए ठोस मतलब इन तीनों को पिगला कर एक नए घन मान लीजे बनाया जाता है तो नए घन की भुजा की माप साथियों कितनी होगी देखिए अगर बात करें इन तीनों का अगर इसको पिगला कर ये बनाया जाता है तो इसका आयतन क्या इसका आयतन और इसका आयतन साथियों बराबर होगा ये बात आपको ध्यान रखना है अब साथियों बढ़ते हम एक बड़ा वाला भी है एक बड़ा वाला भी है एक बड़ा वाला भी है साथियो उसको मान लेते जो इन तीनों को बनाकर बनाया जाता है ना उसको मान लेते साथियो इतना है तो इसकी घंड की भुजा मतलब इसकी भुजा ही आपको एक तरीके से चाहिए है ठीक है ना तो हम लोग देख लेते हैं सात्यों यहाँ पर अगर बात करें इस ए वाले की भूजा हमको चाहिए है अगर बात करें इसका आयतन और मैंने कहा था कि इनका आयतन बराबर है तो इनके आयतन की बात करें इनका आयतन पिलस ये वाले का आयतन ये दो है ये एक है और प्लस अगर ब क्यूब कितना हो जाएगा साथियों 216 हो जाएगा एक क्यूब कितना है यानि कि 8 का क्यूब साथियों कितना हो जाएगा आपको मालूम होना चाहिए 512 हो जाएगा और एक तीन कितना है दस है तो दस का क्यूब कितना हो जाएगा साथियों एक हजार हो जाएगा तो इनको अगर साथियों जोडेंगे तो एक हजार पांसो बारा कितना हो जाएगा पंद्रा सो बारा हो जाएगा और दो सो सूला अगर साथियों उसमें जोडते हैं तो ये आठ ये दो यह साथ यह एक आजाएगा यानि कि एक क्यूब कितना आएगा साथियों सत्रा सो अटाइस आएगा और अगर बात करें एक क्यूब सत्रा सो अटाइस का मतलब है कि यह किसी संक्या का घं होगा तो यह बारा का साथियों घं होता है किसका घं होता है बारा का घन होता है तो ए बराबर कितना आ जाएगा साथियों बारा आ जाएगा तो बारा आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा जो कि आपका आप्शन नमबर सी में होई बहुत बढ़िया वेरी कुट क्लास 75 भाग 30 ओफ 5 बटे साथ अब अगर साथियों सबसे पहले अगर बात करें तो तीन तीन नौँ हो जाएगा और 9 और एक साथियों कितना हो जाएगा 9 और एक आपका दस हो जाहेगा इनके 10 भटे 3 आजएगा उसके बाद माइनस लिख दिया तीने कम तीन तीन और दो साथियों पांच बटे यहां पर तीन आ जाएगा अब अगर बात करते हैं नीचे नीचे तो से मैं तीन तो एक बार उतार लेंगा उपर साथियों दस माइनस पाच आ जाएगा तो यहां पर कितना आजाएगा पांच बटे तीन आजाएगा यानि के पूरा इसको कल्कुलेट करके साथियों इसको कल्कुलेट करके कितना आएगा पांच बटे तीन आएगा माइनस लगा लिया अब अगर बात करें इसको solve करा लेते न ठीक है तो 5 बटे 7 लिखा है तो 5 बटे 7 हमने 7 लिख लिया इस भाग का निशान हम इसको गुणा में बदल लेंगे लेकिन गुणा में बदलने के बाद एक शर्त होती है कि इसकी उल्टा पल्टी होगी जैसके 9 बटे 14 लिखा है न तो 14 बटे 7 यहाँ पर 9 हो जाएगा अब इसको साथियों आप देख लिजिए कितना कितना आपके पास आ गया 10 बटे 9 आ गया माइनस 5 बटे 3 आ गया अब यहाँ पर अगर बात करें साथियो यहाँ पर क्या था यहाँ पर तीन बटे चार था और फिर यह क्या था साथियो फिर आपका अगर बात करें यह आपका 75 था 75 था उसके बाद साथियो भाग 30 था उसके बाद माइनस तीन बटे चार था उसके बाद यहाँ पर आफ था अब यहाँ पर चूंके साथियो आफ है तो यहाँ पर इसका मतलब गुणा आ जाएगा यानिके दस बटे नौ से पहले गुणा आ जाएगा और ये तीन बटे चार लिखा हुए, तीन बटे चार साथियों लिख जाएगा, ये क्या है, ये 75 बटे 30 है ना, मतलब 75 बाग 30, तो 15 दुना 30 हो जाएगा, 15 पंजे 75 हो जाएगा, यानि कि इसकी जंगा 5 बटे 2 आ जाएगा गुणा में, 5 बटे 2 आ गया, तो अब आपके पास साथियों कितना रहा, इतना रहा, जितना आपके सामने, अच्छे यहाँ पर माइनस आएगा, यहाँ पर मैंने गुणा का निशान क्यों लगा दिया, यहाँ पर तो माइनस आएगा, क्यों क्यों कि यहाँ पर भी माइनस है, चलिए, अब अगर साथियों बात करते, अब कि हो जाएगा माइनस पांच बटे तीन यहाँ पर साथियों आ जाएगा चलिए ठीक है अब अगर बात करें साथियों इसको कल्कुलेट करा ले इस पूरे को कल्कुलेट करा ले पांच बटे दो आपके पास आ गया है अच्छे इसको और ये कट रहा है तीन पंजे आपका 15 हो जाएगा तीन चंग 18 हो जाएगा अब आपके पास सातियों क्या है अब आपके पास आया है 5 बटे 2 माइनस 5 बटे 6 माइनस 5 बटे 3 आपके पास आ गया है देखिए अब अगर बात करें इसको और इसको कल्कुलेट करा ले छे यहां पर रहना इसको भी 6 बना लो आसान रहेगा इसको 6 बनाओगे तो सातियों 3 से गुणा कराओगे और इसकी भी 3 से गुणा कराओगे तो कहा जा सकता है उपर सातियों कितना हो जाएगा उपर 3 पंजे 15 आपका हो जाएगा और नीचे आपका कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा तो नीचे तो 6 हो जाएगा साथ उपर 15 हो जाएगा नीचे भी 6 नीचे भी 6 तो एक बार 6 आजाएगा और उपर 15 में से 5 जाएगा तो 10 आजाएगा यहां पर कितना था पाच बटे तीन था इसको भी सात हो ऐसा करो छे बना लो तो दो से इसकी गणा कराओऊगे तो ये 6 बन जाएगा दो नीचे बी छे इधर भी 6 इृधर भी छे हो जाएगा और 10 में से 10 जाएगा तो साथियो zero बचेगा तो आंसर आपका क्या जाएगा zero बटे च्छे जाएगा और जब ऐसा होता है कि zero के बटे में कोई नंमर होता है तो तो वहाँ पर answer आपका zero ही होता है तो zero option में है बिल्कुल ऐसा थियों option नंबर b में है तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है एक वस्तु का अंकित मूल 450 रुपए है इसे 10 प्रतिशत, X प्रतिशत और 20 प्रतिशत की 3 क्रमिक छूटों के बाद इसको 267 पॉइंट 30 रुपए में बेचा जाता है X का मान आपसे साथियों हाँ पर पुछा जारे देखिए अंकित मूल साथियों कितना है अंकित मूल है 450 इस 450 पर यानि कि इस अंकित मूल पर साथियों पहले जब 10 प्रतिशत की छूट दी जाती है यानि कि इसको 90 प्रतिशत में बेचा जाता है क्या कह सकते है 90 बटे 100 हो जाएगा ठीक है एक्स प्रतिशत की बात आई दे कि कभी में माल लेजिए जिसके 10 प्रतिशत यहां पर है तो हमने उसको कितना लिखा एक तरीके से 100 माइनस 10 100 माइनस 10 बटे 100 ऐसे करके तो लेखा तब ही तो साथियों 100 में से 10 जाएगा तो 90 बटे बचेगा यानिके 90 में से 100 होगा 20 होता तो हम क्या लिखते साथियों यहां पर 100 माइनस 20 लिखते 20 लिखते लेकिन यह संखिया हमें पता है तो हमने यहां पर घटा दिया लेकिन अगर यह संखिया साथियों हमें पता ना होती 20% की यानि कि तो कितना हो जाता है 80 वटे 100 हो जाता है तो अब इन छूटों को देने के बाद वो जो वस्तू बेची जाती है वो साथियों कितने रुपए में बेची जाती है 266.30 रुपए में बेची जाती है तो 266.30 रुपए में बेची जाती है X का मान आपसे पूछा जा रहे है यह जो X है ना X इस का मान सात्यों आपसे पूछा जा रहे है कितने प्रतिशत की उसको छूट दी गई चलिए तो यहाँ पर अगर बात करें देखिए X का मान आपको इस पूरे को कल्कुलेट कराना है ठीक है चलिए अब अगर बात करें देखिए कि नीचे आपका 100 है ठीक है और नीचे आपका 5 है अगर इस 5 को भी कट कर दे और 5,9,45 कर दे तो कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं अब बहुत ध्यान से देखिएगा सातियों अब बहुत ध्यान से देखिएगा ये 100-X है ना 100-X सिहां पर हमने लिख लिए 100 मैनस X वराबर ये कह लिखा है 266 ये भी साथी हमने लिख लिख लिया पॉइंट 30 भी लिख लिख लिया अब नीचे कौन कौन सी संख्या है नीचे साथी सिर्फ 100 है तो ये 100 लगेगा इसमें नीचे और अगर बात करें जो ऊपर वाला होगा ना व पॉइंट हटाएंगे साथी नीचे दो जीरो बढ़ाएंगे एक लगा के अब इन 100 से ये 100 आपका कैंसिल हो जाएगा ठीक है चलिए अब एक बार साथी इसको और कट कर लिजी देखिए क्या ये साथी चार से कट हो रहा है देख लेते हम लोग एक बार चार से तो नई कट हो रहा है ठीके ये तीन से कट हो जाएगा देख लीजए तीन इकम आपका तीन हो जाएगाチャンネル कित इस 0 से 7 यह 0 कट जाएगा और अगर बात करें 3 नीम आपका कितना आजाएगा 3 नीम 27 आजाएगा इसको अगर कट करेंगे तो यहाँ पर लिख लिख लिजिए 3 नीम 27 होगा 3 नीम 27 होगा 3 सते 21 होगा और 0 नहीं होगा ठीक है और अब नीचे सतियों क्या बचा है 9 बचा है और 4 बचा है अब 3 से एक बार और देख लिजिए सतियों कट हो रहा है 3 से नहीं कट हो रहा है देखिए हाँ कट हो जाएगा यह ऐसा करो 9 से ही कट हो जाएगा 9 नो 27 हो जाएगा दो बचे का 27 हो जाएगा, नोतिया 27 और 0 का 0 यहां पर लग जाएगा, ठीक है, अब ये भी कट होगे, अब इसको 7ग 4 से कट करा लो, या ने कि 330 को 7ग 4 से कट करा लो, आंसर आपका आपके सामने आजाएगा, 4000, reader 32 हो जाएगा, एक जाएगा, इफदस हो जाएगा, 4000, एक ज चलिए अच्छा यहां पर एक बात है देखिए चार इठे बत्तिस हो गा ना चार इठे बत्तिस हो गया ठीक है उसके बाद चार इठे बत्तिस में से साथियो जब एक बचे गा तो यह दस हो जाएगा चार दुना आपका आठ हो जाएगा आठ हो जाएगा तो साथियो यहां पर एक नहीं, यहां पर दो बचेगा और पॉइंट लगाएंगे, जिरो बढ़ाएंगे चार पन्जे आपका कितना हो जाएगा चार पन्जे आपका 20 हो जाएगा तो इतना आपकोल मिलाके यहां पर आता है अब देखिए, अब यहां पर कहा गया है कि X का मान गयाद कीजे तो X का मान गयाद कीजे साथियों X का मान वैस कैसे हम गयाद कर पाएंगे X का मान हम कैसे गयाद कर पाएंगे 100-X यहां पर साथियों हमने लिखा था 100-X तो X की वैलू क्या आई है साथियो 82.5 आई है बही बहुत बढ़िया वेरी कुट क्लास अब उसके बाद देखिए कि एक निश्चित धंडाशी कोई निश्चित धंडाशी है कोई धराशी है वो साधारन ब्याच पर दो वर्षों में कितनी हो जाती है साथियो आठ हजार छे सो चालिस हो जाती है और तीन वर्षों में कितनी हो जाती है देखिए दो वर्षों में तो साथियो इतनी हो जाती है और तीन वर्षों में नो हजार साथ सो बीस हो जाती है धंडाशी में धंडाशी और वाशिक ब्याच दर कितनी होगी यानिके आपसे धंडाशी भी पूछी जा रही या पूछा जा रही के मूलधन कितना होगा और पूछी जा रही है साथियो आर यानिके पूछा जा रही के दर कितना होगा तो ये दो चीजे आपको यहाँ पर बताना है कौन कौन सी एक तो धन्राशी की अगर बात करें धन्राशी मैं आपको बता दूँगा कैलकुलेट करके एक सिकंड तो मैं आपको धन्राशी बता दूँगा साथियो और मैं आपको दर बता दूँगा चलिए यहां पर दर हो गई और धन्राशी हो गई अब यहां पर बहुत ध्यान से साधरन ब्याज पर दो वर्षों में 8640 हो जाती है और तीन वर्षों में कितनी हो जाती है 97, 120 हो जाती है तो मैं कह सकता हूं साथियो एक वर्ष का साधरन ब्याज कितना निकलेगा इन दोनों को अगर साथियो माइनस कराओगे तो मैं कह सकता हूं 0 में से 0 जाएगा 0 बचेगा और अगर बात करें सात्यों ये 12 में से 4 जाएगा कितना बचेगा 8 बचेगा और यहां पर सात्यों 0 आ जाएगा और यहां पर 10 आ जाएगा यानि कि कह सकते हैं कि एक वर्ष का जो साधरन ब्याज पराप्त होता है वो 1080 प्राप्त होता है ठीक है अब यहां पर साथियों देखें दो वर्ष का साधरन ब्याज है दो वर्ष का साधरन ब्याज है तो इसकी जरा दो से गुणा कराओं मैं ये देखना चाहता हूं कि दो वर्ष का साधरन ब्याज है कितना आखिर तो दो वर्ष की अगर इससे वयाज हमने निकाल लिया है तो हम जब इस में των 2 वशका साधराण वयाज घटा देंगे तो यह मूल्धनी तो निकालाएगी यानि के पहले प्रिश्ण का हमें जवाब मिल जाएगा तो 640 में से 2640 में से 72160 घटाएगे तो 2488 रुपाय कहां पर लिखा हुआ है एक साथ यो लिखा हुआ है या तो आप्षण नुमबर A-right answer होगा या आपका D-right answer होगा लेकिन अब हम सातियों निकाल लेते हैं क्या अब हम सातियों एक बार दर भी निकाल लेते हैं 480 रुपए आपका मूल्धन हो गया अच्छा दर निकालने के अगर बात करते हैं तो दर बराबर क्या होता है दर बराबर होता है SI into 100 बटे P into T ठीक है इसमें हम बैठाल देते हैं अब अगर साधारन ब्याज की यहाँ पर अगर बात करते हैं तो एक वर्ष का सातियों साधारन ब्याज कितना निकला था या दो वर्ष का लिख लेते हैं 260 निकला था 260 हो गया 100 हो गया और मूल्धन कितना है 6480 है 6490 हो गया और कितने समय के लिए 2 समय के लिए 2 वर्ष के लिए अब इसको अगर कट करने पर आएं साथियो तो यह कैसे कट होगा यहाँ पर मैं आपको बतला देता हूँ देखे इस 0 से आपका यह 0 कैंसिल हो जाएगा 2 एकम 2 हो जाएगा और इसको अगर कट करेंगे 2 एकम 2 0 2 8 16 हो जाएगा ठीक है इतना कट हो गया अब अगर बात करें इसको यहाँ पर लिख लीजे 108 00 और यहाँ पर कितना आजाएगा 648 आजाएगा इतना आप साथियों बचा है कुल मिला कि और कुछ नहीं है चलिए दो इसे कट कर लेते 53 6 दो दो दूणचार दो चौक आठ हो जाएगा 25 10 चार हा जाएगा फिर इसे 2 से कट करें 2 एकमño 2 22 16 दो दूणचार हो जाएगा यहां पर साती हो आपका 22 24 27 14 यह यह आजाएगा 2 से कट करेंगे 21 18 16 22 यह Test हो आजाएगा 2 पंजे 10, 1350 आ जाएगा 3 से अगर कट करें न तो 3 चौक 12 आ जाएगा 3 पंजे 15 आ जाएगा अगर इसको कट करेंगे 3 एकम 3 3 दूना 6 आ जाएगा और यहां पर 2 चला जाएगा 3 सत्य आपका 21 आ जाएगा ठीक है अब 9 पंजे की अगर बात कर 9 पंजे आपका 45 हो जाएगा 9 कम 9, 9 दूर अठर 27 हो जाएगा तो कुल मिला के 50 बटे 3 आपको यहाँ पर मिल रहा है तो आर कितनी निकल रही है साथियों आपकी 50 बटे 50 बटे 3 निकल रही है तो इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे तो साथियों 3 आजाएगा 3 एकम 3 हो जाएगा कितना बचेगा 2 बचेगा 20 हो जाएगा 3 चंग 18 हो जाएगा कितना बचेगा 2 बचेगा तो आर भी साथियों निकल गई आर कितनी आती है साथियों 16 सही 2 बटे 3 आती है तो 16 सही 2 बटे 3 कहां पर लिखा हुई है आप्शन नमबर D में लिखी हुई तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा और मूलधन तो हमने पहले ही निकाल लिया था तो जिनका भी आंसर यहां पर D है तो बिल्कुल करेक्ट है उसके बाद देखिए साथ्यो अगले numबर का कोशन आपकी स्क्रीन पर है देखिए और बताएए सही जवाब आपका क्या होगा देखिए A और B की आय का अनुपात कितना है उनकी आय अगर A की आय साथ्यों चार है तो B की आय कितनी है पाच है ऐसा कह रहा है और उनके व्याओ का अनुपाद कितना है? दो अनुपाद तीन है मतलब अगर कमातें चार हैं तो खर्च दो करते हैं कमातें पाच है तो खर्च तीन करते हैं यद्य काया अर बी करमशाह 72 सो रुपए और 6000 रुपए की बजद करते है यानि के इतने इतने रुपए बचाते भी है तो A की I आपसे पूछा जा रहा है यानि के 4X का मान एक तरीके से पूछा जा रहा है देखे A और B की I का अनुपाद कितना दे रखा है 4 अनुपाद 5 दे रखा है मान लेते A की I सात्यों 4X हो जाएगी और B की आई कितनी हो जाएगी पाच X हो जाएगी उसमें ये भी दिया है साथियों कि A जो बच्ट करता है वो 72 सो रुपई की बच्ट करता है ठीक है 72 सो रुपई की बच्ट करता है अब इनसान माल लीजिए साथियों अब उसकी आई कितनी है उसकी आए सात्यों 4X है अब इस 4X मेसे सात्यों अगर वो कितना बचाएगा 72 सो रुपए बचाएगा तो आगे क्या आएगा सात्यों आगे क्या आएगा 72 सो मैं यहां पर लिख देता हूँ अब एक वेक्ति अपनी आए मेसे सात्यों अपना क्या निकालेगा अपनी बचत अगर वो निकालता है तो उसके सामने क्या आएगा उसके सामने एक तरीके से वे आएगा यानि कि उसने कितना खर्चा किया आपकी आयमाली जे सात्यों 10 है आपने उसमें से 2 रुपए बचत किये तो ये क्या निकलेगा ये साथियों खर्च ही तो निकलेगा यानि कि 8 रुपय आपने खर्च कर लिए अब उसी प्रेकार अगर बात करते हैं देखिए और यहां पर जो वैद है ना वै का भी अनुपाद दे रखा है वै का अनुपाद कितना है कि ए का दो है और बी का कितना तीन है तो यहां पर फिर से मैं लिख लेता हूं माल लिजे इसकी ए की आए मेंसे साथियों उसकी बच्चत को जब माइनस करते हैं तो कितना आता है साथियों उसका वे का अनुपात आ जाता है जो के दो है ठीक है अब उसी प्रिकार अगर बात करें साथियों B की B की आए कितनी है 5X है इसमें से ये बच्चत कितनी करता है 6000 रुपाई की बच्चत करता है तो साथियों इसका भी अनुपात आ जाएगा वे का तो तीन है तो ये अब इसको साथियों आपको सॉलू करना है बस और कुछ ने आपको करना है चारतियों आपका साथियों 12X हो जाएगा 12X हो गया 72 की 3 से सातियों कराओगे 216 आजाएगा 216 डवल 0 लग जाएगा बराबर 5 दूना 10 X आजाएगा और 6 दूना सातियों 12 आजाएगा यहाँ पर चलिए तो यह आपका 12,000 हो गया अब देखें आपर 12 X है और यह 10 X है उधर है बराबर के इधर आएगा माइनस का हो जाएगा तो 2X बचेगा अब 2X बराबर सातियों कितना हो जाएगा 216 मेंसे अब अगर मैं यहाँ पर लिखूं तो 216 डवल 0 मेंसे कितना घँच घाएगा सातियों 12,000 घच जाएगा ठीक है ना तो 216 मेंसे जरा 120 सातियों घटता अ community क्या बचेगा 6 और यहां पर साथियो 9 बचेगा 96 बचेगा खुल मिला के ठीक है यानि के 900 बचेगा तो अब आप साथियो यहां पर देख पा रहे होगे कि 2X बराबर कितना है 2X बराबर 900 है तो X बराबर कितना होगा 2 की भाग कर दो पता चल जाएगा 2.4 अट हो जाएगा तो 4X की वेलू क्या होगी साथियो 48-100 की 4 से गुणा करा लो 4-8-32 लगा दो 4-8-32 हो जाएगा 4.16 और 3 साथियो 19 हो जाएगा तो 19,200 साथियो यह A की आई निकल आएगी B की B आई निकल लेंगे X की वेलू 48-100 है और B की आई कितनी है से 8 वर्ष चोटी है क्या लिखा आएगा बहुत ध्यान से देखना और बहुत अच्छा कोशन यह आपकी एक्जाम में आएगा कि सीमा रीमा से 8 वर्ष या निकल मिला के साथियो दो लड़किया है एक है सीमा क्या एक है सीमा साथियो और एक कौन है एक है रीमा चलिए सीमा और रीमा दो लड़किया है रीमा यानि कि सीमा जो है वो रीमा से 8 वर्ष चोटी है ठीक है तो अगर साथियो हम मान लेते हैं रीमा की अमर कितनी रीमा की अमर अगर X है तो सीमा की अमर कितनी हो जाएगी साथ हो X-8 हो जाएगी क्योंकि साफ साफ कहा गया है कि सीमा जो है ना सीमा ये 8 वर्ष छोटी है तो जब इसमें से इसकी आयू में से 8 को माइनस करेंगी तब ही तो आएगी तो कुल मिला कि अब आपको सीमा की भी आयू पता चल गई रिमा की भी आयू पता चल गई उसके बात कहा गया है कि अगर 4 वर्ष पहले 4 वर्ष पहले कहेगा तो इसमें से 4 माइनस करेंगे इसमें से भी 4 माइनस करेंगे 4 वर्ष पहले उनकी आयू का अनुपाद कितना था एक अनुपाद 2 था तो हम लिक लेते हैं सात्यों यहां पर देखिए एकस माइनस आठ ये तो आपका हो जाएगा वर्तमान आयू चार वर्ष पहले की बात किये तो चार माइनस कर देंगे इसमें से भी सात्यों चार माइनस कर देंगे ठीक है और इन 4 वर्ष पहले कि अगर बात करें, उनका अनूपात कितना था, एक अनूपात दो था, यानि कि अगर सीमा 1 साल की थी, तो रीमा 2 साल की थी, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, अब देखिए 7 यहां पर, अब साथियां पर अगर बात करते हैं ये आट भी माइनस का है और चार भी माइनस का है तो आट और चार जुड़ जाएगा कितना हो जाएगा साथियों बारा हो जाएगा लेकिन माइनस ही आएगा उसके बाद एकस माइनस चार ही हो जाएगा एक बटे दो है एक बटे तो हो जाएगा अब इसको calculate करा लीजिए 2 की X से गुना होगी साथियों तो 2X हो जाएगा 12 दूना 24 हो जाएगा अगर बात करे X आ जाएगा माइनस कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा अब यहाँ पर देखे 2X लिखा हुआ यह उधर वाला X इधर आएगा तो 2X माइनस X हो जाएगा जैने कि X ही बचेगा सिरिफ और जब साथियों यहाँ पर X बचेगा तो उसके बात क्या हो जाएगा उसके बात यहाँ पर 24 हो जाएगा और माइनस का 4 हो जाएगा तो कुल मिला कि X बराबर जो आपके सामने आएगा वो कितना आएगा साथ हूँ वो 20 आएगा यानिके X बराबर 20 अब आपको मान मालूब पड़ गया अब यहां पर क्या का जा रहे है दो अब से 6 वर्ष बाद सीमा की आयू क्या होगी देखिए सीमा की उम्र वर्तमान समय की पहले निकालिये तो X-8 और X की वैलू है 20 यानिके 20-8 कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा तो 12 तो अभी वर्तमान समय की आयू है 6 वर्ष बाद की उम्र पूछ रहा है ना तो 6 वर्ष इसमें जोड़ दीजे कितना आजाएगा 7 वर्ष बाद की पूछता तो 26 वर्ष आप बता देते तो कुल मिला के जिनका भी आंसर यहाँ पर आप्शन नमबर B है तो बिलकुल करेक्ट है उसके बाद देखिए साथियों अगले नमबर का कोशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है देखिए और बताएए सही जवाब क्या है चली तो 6 प्लस 3 लिखा हुए 6 प्लस 3 आफ 7 यहाँ पर सातियों 7 माइनस 5 है ब्रैकेट बंदे भाग लिखा हुए 2 आफ 11 लिखा है इसका मान आपसे पूछा जा रहे देखिए 6 प्लस 3 लिखा है तो 6 प्लस 3 आजाएगा और आफ का मतलब सातियों गुणा होता है तो 7 माइनस 5 आ जाएगा अब यहाँ पर इसको सबसे पहले आपको सॉल्व करना है और भाग हो तब भी नहीं सबसे पहले इसको सातियों सॉल्व करना है उसके बाद bracket बंद हो जाएगा bracket बंद हो गया भाग का निशान आ गया साथियों बिल्कुल भाग का निशान आ गया और यहाँ पर अगर बात करें दो गुणा 11 है न तो कितना जाएगा 22 आ ठीक है अब 6 प्लस यहाँ पर साथियों 3 साथियों 21 हो जाएगा और माइनस यहाँ पाच हो जाएगा तो 21-6 कितना हो जाएगा 27 हो जाएगा और 27 में से सातियों पाच जाएगा तो कितना बचेगा 22 बचेगा अब 22 भाग 22 है तो जब 22 की भाग करोगे सातियों 22 है तो कितना बचेगा एक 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 ए कि सोनी और गीता एक साथ मिलकर किसी काम को 8 गंटे में करती हैं तो सोनी माली जे एस हो गई और गीता क्या हो गई गीता जी हो गई तो सोनी और गीता मिलकर किसी काम को 8 दिन में करती हैं और सोनी अकेले क्या सोनी अकेले साथियों उस काम को 12 दिन में 12 गंटे में करती हैं गीत अकेले अगर उसकार को करे तो कितने गंटे में स्वापत करेगी वह आपसे पूँछा जा रहा है तो असके बाद सेकेंड स्टेप आपको करना होता है यहाँ पर एक ऐसा नंबर लेना होता है जो कि 8 के पाढ़े में भी आए और 12 के पाढ़े में भी आए और कितनी बार में आएगा आठ तीना चौबिस तो तीन यहां लिख लोगे बारा दुना चौबिस तो यहां लिख लोगे तो अब आपको कुल मिला कि यह पता चल गया कि S और G एक घंटे में कितना काम करते हैं गंटे में तीन काम करते हैं आपको ये पता चल गया कि एस एक गंटे में कितना काम करता है साथियों दो काम करता है तो मैं कह सकता हूं साथियों देखिये एस अगर एक गंटे में हाँ पर मैंने आपको बता है कि दो काम करता है तो जाहर सी बात है जी एक गंटे में एक काम कर 24 गंटे में निफटाएगा तो आप से यही पूछा गया था कि उस गीता अकेले उसका आपको कितने गंटे में करेगी तो 24 गंटे में करेगी तो 24 कहां पर लिखा हुआ है साथ हो आप्शन नमर डी में लिखा हुआ है तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है उसके बाद देखें यह 60 में नमबर का कोशन है देखें एक विल्यन में इलकुल और जल का अनुपाद कितना है मगर जीसे कहा गया है कि अलकुल अगर 4 एक्स है तो जल कितना है जल 3 एक्स होगा इस विलियन की 350 मिले लीटर मात्रा में मतलब इस पूरे की मात्रा कितनी है एक मान लेते हैं एक ड्रम है इसमें 350 अमिल है 350 अमिल है इसमें पानी भी है इसमें अल्कोहल भी है और कहा गया है कि इस विलियन की 350 मिले लीटर मात्रा में कितना और पानी मिलाने पर कितना पानी मिलाने पर विलियन में इलकोहल और जल का अनुपाद 5 अनुपाद 6 हो जाएगा तो सबसे पहले साथियो ये निकाल लीजिए कि असल में एक्टूल में ये जल कितना है और पानी कितने है तो जब 350 गस पूरे में है तो मैं कह सकता हूं । य। गार चार है, 4X है और जल का अउपाद 3X है तो इसकी मातन निकाल सकते हैं देखे, कैसे निकालेंगे अगर बात करें, साथ य। गार आजाए गार गार अगर की निकालेंगे गार पूरी माOCल की दिनी है 20 चो कितने हो जाएंगे साथियो 200 हो जाएंगे तो 200 आपकी क्या निकल जाएगी साथियो 200 आपकी अलकोहल निकल जाएगी ठीक है 200 अलकोहल निकल गई तो अब जाहर सी बात है साथियो 150 क्या निकल जाएगी 150 आपकी किसकी मातरा निकल जाएगी जल की मात्रा निकल जाएगी चलिए ठीक है अब देखिए यहां पर अगर बात करें अब यह किस टाइप से होगा देखिए वई इस विलियन की 350 में लेटर मात्रा में कितना पानी और मिला दिया जाए 200 तो इलकोहल है ठीक है 200 इलकोहल है जल कितना है जल 150 है जल में कितनी मात्रा और मिला दे तो मैं कहूंगा एकस मात्रा और मिला दो ताके मिलाने पर इसका विलियन का यानिके अलकोहल और जल का अनुपाच जो है वो 5 अनुपाच 6 हो जाए याई के और अल्कुल जो है वो 5 होजाए और जल जो है वो 6 होजाए जब x में एक्स मिला देते हैं, 7 यो जल में x की मातरा तो गुल मिला के इसको कल्कुलेट कर लीजी और x कामान निकाल लीजीए, 6 दो आपका 12 हो जाये याई के 12 100 हो जाएगा बराबर अगर बात करें यानि के प्लस अगर बात करें ठीक है प्लस ही आएगा अब उसके बात अगर बात करें एक सो पचास की साथियों पाच से पहले गुणा होगी तो कितना आजाएगा यहां पर बराबर आजाएगा ठीक है क्योंकि यहां पर कोई 200 के बगल में कोई नमबर लिखा नहीं है तो प्लस माइनस आएगा नहीं कुल मिला के 1200 बराबर साथियो 15 पंजे 75 होता है तो यहां पर 75 750 आ जाएगा प्लस आपका साथियो 5 एक्स यहां पर आ जाएगा अगर बात करते हैं साथियो 1200 में से यह 750 माइनस करेंगे इधर काएगा तो 0 हो जाएगा और 10 में से 5 जाएगा साथियो तो 5 बचेगा और यहां पर 400 यहां पर 450 बराबर जो आएगा वो 5 एक्स की वैलू आएगी तो एक X की वैलू सात्यों कितनी आएगी 90 आएगी ठीक है ना 90 आएगी तो मैं कह सकता हूं सात्यों कि अगर इतने ML विलियन में अगर पानी की मातरा 90 मिलाई जाती है तो अलकोहल और जल का अनुपाद कितना हो जाता है पाच अनुपाद 6 होता है तो आंसर आपका जो अनके उसके बाद 10 कोशन आपने रीजनिंग के देखे और 10 कोशन सात्यों आपने मैट के देखे ठीके ना तो एक लास आपको सात्यों कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग अबश्य बताएगा चैनल पर अगर नए है तो चैनल को तुरन सब्सक्राइब करके बेलाएकर पर क्लिक कीजेगा उसके अलावा अगर बात करें सातो इस वीडियो को आप लोग एक बार शेयर भी जरूर कर दीजेगा और डिस्क्रिप्शन में सात्यों गुरूप बगरा का लिंक है उसको एक बार देखिएगा और एक प्लेलिस्ट का मैं आपको लिंक दे र जरूर पका हो जाएगा तो मिलते हम सभी लोग आने वाली वीडियो में जैहिन सात्यों